हैबिट नंबर दो है acceptance. acceptance, एक्सेप्ट करना। जो स्थिति है उसको एक्सेप्ट करें, जो प्रॉब्लम है उसको एक्सेप्ट करें। जब हम एक्सेप्ट करते हैं किसी प्रॉब्लम को तो वो प्रॉब्लम सॉल्व होना शुरू हो जाता है। हम जब उस प्रॉब्लम को एक्सेप्ट नहीं करते बल्कि रेजिस्ट करते, ये नहीं होना चाहिए, ये गलत चीज है, ये ऐसा कैसे हो गया, जब हम रेजिस्ट करते हैं तो वो परसिस्ट करता है, वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता, वो प्रॉब्लम डिसअपियर नहीं होता। एक्सेप्ट करने से डिसअपियर। मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंडिया और चाइना के बीच में डोकलाम इशू आया था, दोनों के बीच में लड़ाई की स्थिति थी और इसी बीच में इंडिया और चाइना के प्राइम मिनिस्टर मिलने वाले थे। इंडिया के प्राइम मिनिस्टर ने इस चीज़ को एक्सेप्ट किया कि ठीक है, बॉर्डर में प्रॉब्लम है, इसके लिए मुझे चाइना से लड़ने की ज़रूरत नहीं है, उसके पीएम के साथ प्यार से बात करने की ज़रूरत है। और उन्होंने वैसा किया और उसके कुछ दिन बाद ही वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया। तो दोस्तों, एक्सेप्ट करने से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होने का चांसेस बढ़ जाता है। आप भी देख लीजिए किन ऐसे अपने जीवन के किस ऐसे क्षेत्र में जहां आप कोई सिचुएशन को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं। मान लीजिए आपके घर की कोई बेटी, खानदान की कहीं की बेटी यदि किसी ऐसे जगह शादी कर रही है जहां आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, आप लाइक नहीं कर रहे हैं और उसके कारण काफ़ी तनाव है, तो आप कोई रास्ता निकालने से पहले सोचिए कि क्या एक्सेप्ट करने से कोई रास्ता निकल सकता है। आप भले एग्री ना करें लेकिन एक्सेप्ट तो कर ही सकते हैं। आपके बच्चे के मार्क्स कम आ रहे हैं, क्या आप इस सिचुएशन को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे कि आपका बच्चा कम मार्क्स क्यों ला रहा है? हो सकता है उसको पढ़ाई में भी मन नहीं लग रहा, पहले एक्सेप्ट तो कीजिए कि ठीक है, ये सिचुएशन है, ये अवस्था, अब इससे आगे निकलना है। आपकी किसी के साथ business लड़ाई हो रही है, कॉन्फ्लिक्ट हो गया है किसी पार्टनर के साथ, किसी business रिलेशन में, आप एक्सेप्ट कीजिए सिचुएशन कि हाँ ये प्रॉब्लम है, चलो इसका समाधान करते हैं। जब हम उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं प्रॉब्लम को, तो उसका सॉल्यूशन निकालना आसान हो जाता है। इंडिया पाकिस्तान का भी सॉल्यूशन निकाला जा सकता है यदि हम एक्सेप्ट करते हैं, हाँ भाई हम लोगों के बीच में डिस्प्यूट है और इसका रास्ता निकालेंगे ना।
आपकी क्या बातें हैं आप बता दीजिए, हमारी क्या बातें हैं हम बता देते हैं, फिर देखते हैं क्या रास्ता निकलता है। तो acceptance एक बहुत बड़ी क्वालिटी है।